आनुवंशिकता और उत्क्रांति। आनुवंशिकता का अर्थ है जैविक विशेषताओं का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में संक्रमित होना। डीएनए और आरएनए ये दोनों आनुवंशिकता को धारण करने वाली सामग्री कही जा सकती है। इसका अर्थ है कि सजीव कोशिका में विविध जैविक अणु होते हैं, जिसमें से डीएनए और आरएनए यही दो ऐसे अणु हैं जो अगली पीढ़ी मरण संक्रमित किए जाते हैं। प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, चर्बी इत्यादि चीजें संक्रमित नहीं होती हैं। मेंडल, ह्यूगो the Vries, Jacob इत्यादि वैज्ञानिक की मदद से हम ये जान पाए हैं कि प्राणियों में डीएनए ही वो आनुवंशिक सामग्री है जो प्राणियों में दिखने वाली अलग-अलग विशेषताओं के लिए जिम्मेदार होती है, और आरएनए विषाणुओं में स्थित आनुवंशिक सामग्री है जो विषाणुओं द्वारा प्रदर्शित विशेषताओं के लिए जिम्मेदार होती है। चलिए अब समझने की कोशिश करते हैं कि डीएनए के संक्रमित होने से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में विशेषताएं और बर्ताव किस प्रकार संक्रमित होते हैं। आसान शब्दों में डीएनए सजीव प्राणियों में और कोशिकाओं में क्या करता है, अब हम ये जानने की कोशिश करेंगे। क्यों ना इस बात को एक उदाहरण के जरिए समझा जाए। मान लीजिए कोशिका की संरचना किसी विद्यापीठ के व्यवस्थापन के समान है। हमें समझने में आसानी हो इसलिए हम ये मानेंगे कि विद्यापीठ सुचारू रूप में कार्य करें, इसलिए जो भी आवश्यक प्रोटोकॉल या संलेख विद्यापीठ के ग्रंथालय में रखे हुए हैं। हर विभाग अर्थात हमारे संदर्भ में कोशिका अंग को कोई भी कार्य करने से पहले प्रोटोकॉल का संदर्भ लेना जरूरी है जो ग्रंथालय में रखा हुआ है। अब हम अपने स्क्रीन पर इस विद्यापीठ इमारत का काल्पनिक दृश्य देख सकते हैं। यह दृश्य आपको इस प्रकार से दिख रहा है मानो आप ऊपर से देख रहे हों। हम देख सकते हैं कि इस दृश्य के बीच में ग्रंथालय स्थित है और ग्रंथालय चारों ओर से विविध विभाग हैं, जैसे बॉटनी, अंग्रेजी, संगणक शास्त्र इत्यादि। चलिए अब इस दृश्य की तुलना कोशिका के साथ करते हैं। यह कोशिका का केंद्र ग्रंथालय है और कोशिका के अंग विविध विभाग हैं। जिस प्रकार ग्रंथालय में सारी जानकारी को योग्य तरीके से रखा जाता है ताकि वो तुरंत उपलब्ध हो सके, उसी प्रकार कोशिका के केंद्र में भी जानकारी को योग्य तरीके से रखने की व्यवस्था होती है ताकि वो तुरंत उपलब्ध हो सके। ग्रंथालय में रखी अलमारियों की तुलना हम गुणस्तरों के साथ कर सकते हैं और अलमारियों में रखे हुए पुस्तकों की तुलना जनुकों के साथ की जा सकती है।
जिस प्रकार पुस्तकें पन्नों से बनी होती है, उसी प्रकार जनुक भी डीएनए एडेनाइन, थायमिन, साइटोसिन और ग्वानाइन से बनते हैं। पुस्तकों में पन्नों के क्रम को बड़ा महत्व होता है। इसी कारण ही पुस्तक में लिखी बातों को एक अर्थ प्राप्त होता है। ठीक उसी प्रकार डीएनए बेसिस का क्रम ही जानकारी को संप्रेषित करता है। जिस प्रकार विद्यापीठ के कार्य ठीक से पूर्ण करने के लिए ग्रंथालय के पुस्तकों की जरूरत है, ठीक उसी प्रकार जो बातें जनुकों के इन पन्नों में लिखी गई है, वही जानकारी कोशिका को उसके कार्य के निर्वहन में सहायक होती है। इसी कारण डीएनए केंद्रक को कभी छोड़कर नहीं जाता है। जब भी डीएनए से किसी भी जानकारी की आवश्यकता होती है, तब डीएनए की फोटोकॉपी बनाई जाती है और उसे केंद्रक से बाहर भेजा जाता है। इसी फोटोकॉपी को आरएनए कहते हैं और जिस प्रक्रिया से यह फोटोकॉपी बनाई जाती है, उस प्रक्रिया को प्रतिलेखन कहा जाता है। कोशिका के बाहर आरएनए या कहें डीएनए की फोटोकॉपी को पढ़ा जाता है और फिर प्रथिनों की निर्मित होती है, जिसके आधार पर हर अंग अपने कार्य का ठीक पद्धति से निर्वहन कर सके। इस प्रक्रिया को भाषांतरण कहा जाता है और वे कर्मचारी जो इस प्रक्रिया को करते हैं उन्हें एंजाइम्स कहा जाता है। इस प्रकार एक कोशिका यानी विद्यापीठ को अपना कामकाज करने के लिए डीएनए यानी ग्रंथालय में रखी जानकारी की जरूरत होती है, ताकि उस जानकारी के आधार पर वे नए विद्यापीठ या फिर नए ग्रंथालय की स्थापना कर सके। यही प्रक्रिया कोशिका विभाजन के दौरान घटती है। कोशिका संपूर्ण डीएनए की प्रतिकृति बनाती है ताकि नई कोशिकाओं का ताकि नई कोशिकाओं को अपना कार्य करने के लिए आवश्यक जानकारी प्राप्त हो सके।